असलाम आलेकुम कैसे आप सब मैं उमीद करती हूं कि आप सब ठीक होंगे और सब खुश होंगे अल्ला तला सब को खुश रखे और सब की रिजग में बरकत अदा फर्माएं तो यह गर्मिया तो आच चुकी है और फालसे का जूस जो है वो बहुत ज़्यादा आम हो चुक है तो मैं जो फालसे का जूस बनाने वाली हो थोड़ा सा डिफरेंट है और बहुत ही मज़ेदार यह बनता है इसमें आपको खटा बन बिल्कुल महसूस नहीं होता फालसो का यहां मैंने 3 चमचीनी कीं च SALVA चीज की यह एक टी स्पून में अन्य शारा क यह मैंन चीज है इनर जाहिल मैंने एक बड़ा इन्रघाल यह का यूजञ उसके है जिससे बिल्कुल भी खटावन मैंसूस नहीं होता और यह बहुत जबरदस और बड़े मज़े का बनता है तो यहाँ जो पानी यूज़ करी उसमें मैं क्यूब्स जो अलग से यूज़ नहीं करी यह ठंडा पानी है जिसमें थोड़ी बरफ आपको नज़र आ रही होगी और इसके साथ ही मुझे एक ब्लेंडर जग की जुरत पड़ेगी जो इसके जग में यह पानी डाल दी है और साथ ही में जो फालसे हैं वो भी डाल दूँगी बट मैंने थोड़े से छोड़ दिये थे कार्णिशिंग के लिए बाकी सब मैंने डाल दी है और यहां पर मैंने चीनी और इनर जायल और जो काला नमक है वो भी साथी डाल देना है और हम इन सब चीजों पू अच्छे से ब्लेंड कर ले ने थाकके से एक स्मूथ सा स्मूधी बन जाहे और तब तक ब्लेंड करते ले ने जी जूस बिलकुल रेडी हो चुका है अब यहाँ पर जो है इसको देखे यह बहुत जादा घना है और इसमें इसके सीट्स भी होंगे तो मैंने यहाँ पर एक बाउल ले लिया और स्ट्रेंड करने के लिए मेरे पाचे इस टाम यही चाननी अवेलबल थी आप इसके लिए क इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ माशाला से बहुत जबरदस बने है जी तो माशाला से बहुत जबरदस भने है देखें कितां घना घना है इस रेसिपी को जरूर ट्राय करिएगा और मुझे बताइएगा आपके कमेंट्स और आपका लाइक मेरा होसला बढ़ाता है कि आप मुझे देखते हैं और सुनते हैं मेरी रेसिपी को पस संद करते हैं बिलते एक नही वीडियो में एक नही रेसिपी के साथ तब तक मुझे दीचे इजाजत और इजो चैनल पे नहीं है वो चैनल को लाकसे ईक्रेंड सब्सक्राइब तो जरू कर लें आप बैहिते झाल झाल